तो स्टार्ट करते हैं आज का यह नया सेशन। इस सेशन में हम बात करेंगे यहाँ पे वेस्टर्न रेलवे द्वारा जो स्टोर डिपार्टमेंट है, उसमें A M M assistant material manager group B post के लिए जो प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम हुआ था, जिसका date of examination 4 June 2022 है। तो इसमें जो जीके सेक्शन और Rajbhasha Section के क्वेश्चन हैं, उनको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि यह पेपर काफ़ी रिसेंट है, जून 2022 का है। तो इस पेपर के पैटर्न को देखकर आप इससे तैयारी कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं यह सेशन। इसमें सबसे पहले निर्देश दिए हुए हैं, ठीक है। निर्देश में ये सब लिखा हुआ है, एक बार आप देख सकते हैं यहाँ पे one by three negative marking है। तो खंड वन है जो सबसे पहले सेक्शन वन, Rajbhasha नीति पर वैकल्पिक प्रश्नों सहित सामान्य ज्ञान, ठीक है। यह थर्टी अंक का है और इसमें चालीस प्रश्न है, जिसमें कोई तीस प्रश्न को हल करना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पूछा जा रहा है, पिछला ओलंपिक गेम जो ओलंपिक हुआ है कहाँ आयोजित किया गया था? तो ग्रीस में, बीजिंग में, टोक्यो में और सिडनी में। तो जो पिछला ओलंपिक गेम है वह कहाँ आयोजित किया गया है? टोक्यो, जापान में, ठीक है। तो जो समर ओलंपिक 2020 है, जिसका आयोजन टोक्यो जापान में जुलाई 23 2021 से अगस्त 8 2021 के बीच किया गया, ठीक है। इसमें टोटल 339 इवेंट्स थे और 33 स्पोर्ट्स थे। इसके पहले का जो ओलंपिक गेम हुआ था वह रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में हुआ था 2016 में, और जो अगला ओलंपिक गेम होना है वह पेरिस फ्रांस में 2024 में होना है, ठीक है। ओलंपिक गेम हर एक चार साल में होते हैं, ठीक है। तो अगर बात करें यहाँ पे इंडिया से, तो इंडिया का जो है श्री नीरज चोपड़ा, जिन्होंने जैवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल दिलाया, ठीक है। तो इस तरह से इंडिविजुअल अगर पर्सन की बात करें तो सबसे पहले अभिनव बिंद्रा हैं और दूसरे पर्सन जो हो गए हैं वह नीरज चोपड़ा जी हैं, जिनको गोल्ड मेडल मिला है। और इन्होंने 87.58 मीटर जो है तो भाला फेंका था, ठीक है। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो इन्हीं के इसी दिन जो है तो इंडिया ने जेवलिन थ्रो डे अगस्त सेवन को जो है तो जेवलिन थ्रो डे रिकॉग्नाइज करा है, अगस्त सेवन, ठीक है, सेवन्थ ऑफ अगस्त। इसके अलावा रेसलिंग में बजरंग पूनिया, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता। साइखोम मीराबाई चानू सिल्वर मेडल जीता वेट लिफ्टिंग में।
इसके अलावा रवि कुमार दहिया रेसलिंग में जो है तो इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। पीवी सिंधु ने ब्रॉन्ज मेडल जीता बैडमिंटन में। लवलिंग बोरगोहन ने बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीता। और इस तरह से total one gold, two silver and four bronze India ने जीता। और इस तरह से इंडिया की जो रैंकिंग है वह फोर्टी एट्थ रैंक पे इंडिया आया। और टॉप थ्री रैंकर्स की बात करें अगर तो यूएस, फिर चाइना, फिर जापान, ठीक है। तो यूएस ने टोटल 113 मेडल जीते, चाइना 88 और जापान 58 टैली, मेडल टैली के साथ शीर्ष तीन पर रहे, ठीक है। इसके अलावा अगर हम विंटर ओलंपिक की बात करें तो विंटर ओलंपिक में जो है प्योंगचांग 2018 साउथ कोरिया में हुआ था। प्योंगचांग में, साउथ कोरिया में है प्योंगचांग, वहाँ पे हुआ था 2018 में। और जो अगला विंटर ओलंपिक 2022 का बीजिंग में हुआ है, विंटर ओलंपिक बीजिंग 2022, ठीक है। तो इस तरह से ये ओलंपिक गेम्स के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी थी। इसके अलावा पूछा जा रहा है यहाँ पे कथकली किसका प्रसिद्ध नृत्य है? तो कथकली बेसिकली केरल का प्रसिद्ध नृत्य है, ठीक है। किसका है? केरल का। तो ये बेसिकली जो कथकली है या और भी क्लासिकल डांस है तो इनको क्लासिकल डांस की श्रेणी में रिकॉग्नाइज कौन करता है? संगीत नाटक अकेडमी। संगीत नाटक अकेडमी है जो जिस, जिसके अकॉर्डिंग उन्होंने एट डांसेस को जो है इंडिया में एट डांसेस को क्लासिकल डांस रिकॉग्नाइज कर रखा है, जिसमें केरल से कथकली हो गया, इसके अलावा केरल से मोहिनी अट्टम, मोहिनी अट्टम भी केरला का डांस है, आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी हो गया, उड़ीसा का ओडिसी हो गया, यूपी का कथक हो गया, तमिलनाडु का भरतनाट्यम हो गया, असम का सत्रिया हो गया और मणिपुर का मणिपुरी हो गया। तो ये सब डांस क्या है, क्लासिकल डांस है, इनके पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। नीरज चोपड़ा निम्नलिखित में से किस गेम से संबंधित है यहाँ पे? तो भाला फेंक, ठीक है, एथलेटिक्स क्लास है ये, ठीक है, एथलेटिक्स में ये जेवलिन थ्रो, ठीक है, तो मेंस जेवलिन थ्रो के लिए जो है नीरज चोपड़ा ने टोटल 87.58 मीटर भाला फेंका था, ठीक है। सेवन्थ ऑफ अगस्त को जो है जेवलिन थ्रो डे रिकॉग्नाइज किया गया। नेक्स्ट है, सुरक्षा परिषद के पाँच स्थायी सदस्य कौन से हैं? तो सुरक्षा परिषद की बात करें जिसको हम पी फाइव बोलते हैं, परमानेंट फाइव, ठीक है, तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जो पाँच मेंबर हैं, वह हैं चाइना, फ्रांस, रशिया, यूके और USA. China, France, Russia, UK और यूएसए, ये सभी क्या है, वर्ल्ड वॉर टू के अलीस पावर हैं, ठीक है। तो वर्ल्ड वॉर टू में जो अलीस पावर थे जो भी, तो उन्होंने अपना एक पी फाइव का एक ग्रुप बनाया जिसको हम सुरक्षा परिषद के पाँच स्थायी सदस्य कहते हैं, ठीक है। तो इन्हें हम बिग फाइव भी बोलते हैं। और इनका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वह फ्रेम्ड है यूएन चार्टर ऑफ 1945 से बना हुआ है, ठीक है। तो इसमें अभी रिसेंट में बहुत सारा मॉडिफिकेशन की बात चल रही है, ठीक है। आ, देखते हैं यहाँ पे कब तक यह संभव हो पाता है। टोटल अगर बात करें तो सुरक्षा परिषद में जो है तो टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें पाँच अस्थायी स्थायी और दस अस्थायी सदस्य होते हैं, ठीक है। जो अस्थायी सदस्य हैं उनका कार्यकाल दो वर्ष का होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत का फिल्म और टीवी संस्थान स्थित है। तो film and television institution of India established in Pune Maharashtra, ठीक है। कहाँ पे है? पुणे महाराष्ट्र में है और मिस्टर शेखर कपूर उसके चेयरमैन हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं यहाँ पे, संयुक्त राष्ट्र संगठन का मुख्यालय कहाँ है? यूएनओ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जो है वह पूछा जा रहा है कहाँ पे है। तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशन। तो इसका आंसर होगा न्यूयॉर्क, ठीक है। ट्वेंटी फोर अक्टूबर जो है तो यूएन डे मनाया जाता है इस दिन, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं डॉक्टर वी कुरियन किस क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं। तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन जो है basically father of white revolution in India, ठीक है। और इसके अलावा वह जो प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के, ठीक है। तो ऑपरेशन फ्लड को भी लीड करा था इन्होंने। तो इस तरह से अगर हम बात करें तो डेयरी विकास के लिए जो है तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन का नाम सामने आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यह वैज्ञानिक अपने सापेक्षता के सिद्धांत के लिए प्रसिद्ध है, वह कौन है? सापेक्षता का सिद्धांत जो है वह किसने दिया था? अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था, ठीक है। ठीक है, तो Albert Einstein theory of relativity, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो 1921 में जो इनको नोबेल प्राइज़ मिला था फिजिक्स में, वह किस बेस पर मिला था, किस के लिए रिसर्च के लिए मिला था? वह रिसर्च जो थी वह लॉ ऑफ उन्होंने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बताया था, ठीक है।
तो फोटो इलेक्ट्रिक इफ़ेक्ट के लिए जो है उनको मिला था Nobel prize in physics. Next है क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी मणिपुर की राजधानी है? तो मणिपुर की राजधानी कौन सी है? इम्फाल। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश ईटानगर है, आसाम की दिसपुर है और गोवा की पणजी। किस राज्य का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो अगर हम बात करें यहाँ पे क्षेत्रफल की दृष्टि से जो भारत का सबसे बड़ा राज्य है वह कौन सा है? Rajasthan. So option number D is the right answer. और जो दूसरा स्टेट है वह कौन सा होगा? मध्य प्रदेश। जब तक मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का डिवीजन नहीं हुआ था तो उस टाइम तक जो है तो Madhya Pradesh was in top, but जैसे ही डिवाइड हो गया इन 2000 में तो उसके बाद राजस्थान जो है अभी सबसे बड़ा स्टेट है इन टर्म्स ऑफ एरिया। भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कॉफ़ी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स अगर बात करें यहाँ पे तो कर्नाटका। बेसिकली जो कर्नाटका है वहाँ पे इंडिया का total seventy one percent of the जो कॉफ़ी है का प्रोडक्शन वह कहाँ से होता है? अकेले कर्नाटका से होता है। और अगर हम बात करें यहाँ पे कर्नाटका और केरला को मिला दिया जाए तो लगभग 90 परसेंट जो कॉफ़ी प्रोड्यूस प्रोड्यूस प्रोडक्शन होता है वह अकेले कर्नाटका और केरला से होता है। ठीक है, तो कर्नाटका का जो कोडागू डिस्ट्रिक्ट है, मतलब कुर्ग रीजन अगर बात करें तो वहाँ पे काफ़ी अच्छी वैरायटी की कॉफ़ी जो है अपने को देखने को मिलती है। बेसिकली जो भारत में जो कॉफ़ी है वह रोबस्टा और अरेबिका, ये जो है तो कॉफ़ी की जो वैरायटी है यह प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो रोबस्टा और अरेबिका जो है वह कॉफ़ी की कॉफ़ी की वैरायटी है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करेंगे, किस राज्य को भारत का चीनी का कटोरा कहा जाता है? ठीक है, तो शुगर बाउल ऑफ इंडिया जो है तो किसको बोला जाता है? शुगर बाउल ऑफ इंडिया बोला जाता है किसको? उत्तर प्रदेश को। Uttar Pradesh is the sugar bowl of India. इसके अलावा अगर हम शुगर बाउल ऑफ वर्ल्ड की बात करें तो क्योंकि यहाँ पे largest producer of sugar cane है इसलिए इसको शुगर बाउल ऑफ इंडिया बोलते हैं। और शुगर बाउल ऑफ वर्ल्ड की बात करें अगर तो बेसिकली इसका आंसर क्या होगा? क्यूबा होगा। लेकिन अभी क्या है, अभी रिसेंट में क्या है, क्यूबा की जो शुगर इंडस्ट्री है काफ़ी डिक्लाइनिंग स्टेज में है, इसलिए एट अ प्रेजेंट टाइम जो है ब्राज़ील ब्राज़ील जो है जहाँ पे शुगर इंडस्ट्री काफ़ी अच्छी डेवलप डेवलप्ड कंडीशन में है, तो इसलिए उसको sugar bowl of the world बोलते हैं। निम्नलिखित में से किस शहर को जुड़वा शहर ट्विन सिटीज़ बोलते हैं? तो हैदराबाद और सिकंदराबाद इस ट्विन सिटीज़।
ठीक है, ऑफ इंडिया। सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? देखिए यहाँ पे सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य पूछा रहा है, तो मध्य प्रदेश की जनसंख्या लगभग सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार है according to two thousand eleven census, ठीक है। लेकिन उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है वह सबसे अधिक है, सर्वाधिक है। और उत्तर प्रदेश में अगर लगभग अभी अगर हम बात करें तो लगभग करीब तेईस करोड़ के आसपास इसकी जनसंख्या होगी। सो ट्वेंटी थ्री करोड़ के आसपास जो इसकी पॉपुलेशन होगी, तो जो कि मेजर पॉपुलेशन है इंडिया में, स्टेट में। राष्ट्रीय पुलिस अकेडमी जिसका नाम है Sardar Vallabh Bhai Patel national police academy, और यह कहाँ पे है? हैदराबाद, तेलंगाना में है, ठीक है। So option number C is the right answer, Sardar Vallabh Bhai police academy, Hyderabad, Telangana, ठीक है। यहाँ पे आईपीएस जो भी प्रोफेशनल्स हैं उनकी आई उनकी ट्रेनिंग होती है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है पाक जलडमरू मध्य भारत को अलग करता है, तो जो पाक स्टेट है वह बेसिकली भारत और श्रीलंका के बीच में है, भारत और श्रीलंका के बीच में है, ठीक है। नेक्स्ट है राज्यसभा के एक सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? तो वह कितना होता है? छः साल होता है, और राज्यसभा कभी भंग नहीं होती, ठीक है। भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो कितने आसान आसान से क्वेश्चन पूछे आप देख रहे हैं यहाँ पे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि 26 जनवरी 2050 से 13 मई दो उन्नीस सौ बासठ तक थे, ठीक है, थर्टीन्थ मई 1962 तक। भारत में गिर वन किस राज्य में स्थित है? तो गिर जो है वह कहाँ पे है? गुजरात में है, जिसका मतलब आपको यहाँ पे इस नेशनल पार्क पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एशियाटिक लायन जो है उसके लिए फेमस है Gir. My experiment with truth यह किसने लिखा है? महात्मा गांधी ने लिखा है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, को भारतीय संविधान के पिता के रूप में जाना जाता है? तो father of Indian constitution is nothing nothing but doctor Bhimrao Ambedkar. So option number C is the right answer. Next question number twenty two पे आते हैं, भारत का संविधान किस दिन लागू हुआ? तो भारत का संविधान जो है वह 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। इनैक्ट कब हुआ था? वो हुआ था 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। और एडॉप्ट कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट है मेट्रोमैन कौन है? ठीक है, तो मेट्रोमैन के नाम से जाना जाता है कौन? ई श्रीधरन को। किसको जाना जाता है? E Sreedharan was the Metro Man. M S Swaminathan is the father of green revolution in India, ठीक है। नॉर्मन बोरलॉग जो है father of green revolution in whole world, belongs to Mexico, ठीक है। और एम एस स्वामीनाथन की बात करें तो फादर ऑफ जो ग्रीन रेवोल्यूशन है, ठीक है।
नेक्स्ट है भारत का राष्ट्रगान किसके द्वारा लिखा गया? तो R N T Rabindranath Tagore द्वारा जो है भारत का राष्ट्रगान लिखा गया। इसके अलावा जो भारत का राष्ट्रगीत है वह बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखा गया। ठीक है। नेक्स्ट है फिनलैंड की राजधानी क्या है? तो फिनलैंड की राजधानी क्या है? हेलसिंकी है, हेलसिंकी है। इसके अलावा हंगरी की राजधानी जो है बुडापेस्ट है। प्राग जो है चेक रिपब्लिक की राजधानी है और ओस्लो जो है नॉर्वे की राजधानी है। ठीक है। श्रीमती किरण बेदी को कौन सा पुरस्कार दिया गया? तो किरण देवी रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया। रेमन मैग्सेसे जो है फिलीपींस द्वारा दिया जाता है, इसको एशिया का नोबेल प्राइज़ भी बोलते हैं। ठीक है। जैसे अभी भारतीय राजनीति में कार्यपालिका किसके अधीन होती है? तो भारतीय राजनीति में कार्यपालिका जो होती है वह संसद के अधीन होती है। कार्यपालिका जो है किसके अधीन होती है? संसद के अधीन होती है। भारत में सबसे पूर्वी राज्य में कौन सा राष्ट्र राज्य है? तो पूर्व में सबसे अरुणाचल प्रदेश है। ठीक है। नेक्स्ट है, किस प्रकार की शक्ति में शक्ति का सबसे बड़ा हिस्सा होता है? तो हाइड्रो हो गया, सोलर हो गया, पवन हो गया और थर्मल हो गया। ठीक है। तो थोड़ा सा इस क्वेश्चंस को लेके मैं कंफ्यूज्ड हूँ कि ये क्वेश्चंस मेरे थोड़ा आ, मतलब इसको इंग्लिश ट्रांसलेटर अगर होता तो ज़्यादा बेटर मैं इसका आंसर कर पाता। तो अगर पावर की बात करें तो सोलर एनर्जी, लेकिन अगर परसेंटेज वाइज क्या है, थर्मल एनर्जी का जो परसेंटेज है ज़्यादा है यहाँ पे। ठीक है। किस प्रकार की शक्ति में शक्ति का सबसे बड़ा हिस्सा होता है? तो और अगर बात करें तो एब्यूंडेंस की तो सोलर एनर्जी है लार्ज एब्यूंडेंस क्वांटिटी में है। ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में थॉमस कप का विजेता कौन है? तो हाल ही में जो है, हाल ही में मतलब इन द ईयर 2022, क्योंकि पेपर अभी रिसेंट का पूछा गया है, जून 2022 का है। तो इसमें जो थॉमस कप है वह बेसिकली मेंस बैडमिंटन चैम्पियनशिप है। ठीक है, जिसमें इंडिया ने जो है इंडोनेशिया को हराया है थ्री ज़ीरो से। तो इंडिया जो है बेसिकली वह करंट चैम्पियनशिप है थॉमस थॉमस कप का। इसके अलावा उबर कप इसके साथ में ही होता है। ठीक है, ये दोनों कप जो हैं अभी अगर बात करें बैडमिंटन कप हैं, यह अभी बैंकॉक में खेले गए थे, ठीक है। एक इसका आयोजन कहाँ किया गया था? बैंकॉक में किया गया था। आ, आ, भारत की तरफ से किदाम्बी श्रीनाथ और लक्ष्य सेन ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दिखाया था इसमें। इसके अलावा अगर हम उबर कप की बात करें तो वुमेन्स बैडमिंटन चैंपियनशिप है, जिसमें साउथ कोरिया जो है चैंपियन रहा था और उसने चाइना को हराया था, ठीक है। तो उबर कप को भी आपको याद रखना है। कौन सा राज्य राजभाषा के एक क्षेत्र में नहीं है? तो बिहार हिंदी स्टेट है, हरियाणा हिंदी, राजस्थान हिंदी, तो सब आ क्षेत्र में है। गुजरात, महाराष्ट्र और पंजाब ये जो है बा क्षेत्र में है। So option number D is the right answer. Next question पे आते हैं, संविधान सभा ने हिंदी को स्वतंत्र भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में कब स्वीकार किया? तो 14 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास, इसलिए हम इसको नेशनल हिंदी डे के रूप में रिकॉग्नाइज किया है, करते हैं। मंडल स्तर पर राजभाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो जो डीआरएम साहब हैं हमारे, वो है मंडल स्तर पर राजभाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, संसदीय राजभाषा समिति के अध्यक्ष कौन है? तो संसदीय राजभाषा समिति के अध्यक्ष हैं बेसिकली वह हमारे केंद्रीय गृह मंत्री एवं सहकारिता मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी हैं at present. Sorry Shri Rajnath Singh नहीं, Shri Rajnath Singh he is the defence minister. Basically Shri Amit Shah है, sorry for Shri Amit Shah is the current home minister. Next है, संसदीय राजभाषा समिति में लोकसभा के कितने सदस्य हैं? तो संसदीय राजभाषा समिति में लोकसभा के टोटल ट्वेंटी मेंबर्स हैं और टेन मेंबर्स जो हैं वह राज्यसभा से हैं और इस तरह से टोटल थर्टी मेंबर की लैंग्वेज कमेटी होती है, पार्लियामेंट्री लैंग्वेज कमेटी होती है, parliamentary committee on official language. संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ शामिल हैं? तो टोटल ट्वेंटी टू लैंग्वेजेस जो हैं शामिल हैं, ठीक है। संविधान के अनुच्छेद 120 में किस संस्था की भाषा के प्रयोग के संबंध में प्रावधान है? तो अनुच्छेद 120 की बात करें अगर, तो यहाँ पे जो है वह संसद में जो भी भाषा का प्रयोग है, ठीक है, उसके संबंध में प्रावधान अनुच्छेद 120 के अंतर्गत है। अनुच्छेद 120 के अंतर्गत जो है वह संसद में, तो option number C is the right answer. इसके अलावा अनुच्छेद 210 की बात करेंगे अगर, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? विधानमंडल, ठीक है। अनुच्छेद 210 के लिए क्या है? विधानमंडल। तो विधानमंडल में, राज्यों के विधानमंडल में जो भी भाषा का प्रयोग है वह संविधान की 210 आर्टिकल के अनुसार होता है। रेलवे कर्मचारियों की साहित्यिक प्रतिभा को प्रोत्साहित करने के लिए कविता संग्रह के लिए, यहाँ पे कविता संग्रह मतलब पोइट्री के लिए कौन सी योजना संचालित की जा रही है? तो पोइट्री के लिए बेसिकली कौन सी योजना है? वह है मैथिली शरण गुप्त, ठीक है।
Rajbhasha नियम 1976 के किस नियम के तहत निर्देश दिए गए हैं कि हिंदी में प्राप्त पत्रों का उत्तर हिंदी में अनिवार्य रूप से ही दिया जाना चाहिए? ठीक है, तो Rajbhasha नियम ऑफिशियल लैंग्वेज रूल 1976 का रूल नंबर फाइव जो है, रूल नंबर फाइव नियम पाँच, वह यह बोलता है कि अगर कोई आपको पत्र हिंदी में आपके पास प्राप्त हुआ है तो उसका जो उत्तर है आपको हिंदी में ही दिया जाना है। इसके अलावा नियम छः की बात करें अगर तो use of both language in Hindi and English. तो ऑफिशियल लैंग्वेज रूल, अच्छा ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट का जो सेक्शन थ्री क्लॉज थ्री है तो उसमें टोटल जो थर्टीन फोर्टीन सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, जैसे बिल हो गया, एक्ट हो गया, मतलब प्रेस कम्युनिक हो गया, इस टाइप का, ठीक है, गैजेट हो गया, तो ऐसे कुछ चीज़ें जैसे टेंडर हो गया, लाइसेंस हो गया, ठीक है, तो इन सब का जो है पब्लिकेशन वह हिंदी और इंग्लिश दोनों में किया जाना है। तो use of both Hindi and English, ठीक है, यह सेक्शन छः छः के अंतर्गत है ऑफिशियल लैंग्वेज रूल में, ठीक है। नियम सात की अगर बात करें तो और जो भी हम एप्लीकेशन हो गया, रिप्रेजेंटेशन या अपील है, वह हिंदी या इंग्लिश किसी में भी दे सकते हैं, ठीक है। तो यह नियम सात बताता है। नियम आठ की बात करेंगे तो, तो नोटिंग इन गवर्नमेंट ऑफिसेस, जो नोटिंग होती है, जो टिप्पणी होती है, ठीक है, वह नोटिंग नियम आठ के अंतर्गत आता है यहाँ पे, ठीक है। तो थर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन हो गया। फोर्टी नंबर के क्वेश्चन की अगर बात करें यहाँ पे तो नगर Rajbhasha कार्यान्वयन समिति की बैठक कब आयोजित की जाती है? तो T O L I C जिसको बोलते हैं यहाँ पे, T O L I C का मतलब क्या होता है? Town official language implementation committee, जिसका आयोजन जो है वह छः महीने में एक बार होता है, तो once in a six month. So option number D is the right answer. तो इस तरह से टोटल फोर्टी क्वेश्चन हमने ट्वेंटी फाइव मिनट्स में देखे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पर अपना प्यार और चैनल पर अपना प्यार देते रहें। Thanks for watching this video. Have a nice day. Best wishes for your upcoming exam. Thank you very much.